नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार क्राइम को लेकर के नीतीश कुमार को घेरते आ रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि रुपेश हत्याकांड के बाद से लगातार सरकार तेजस्वी यादव के निशाने पर है, यानी विपक्ष के निशाने पर है। इस बीच तेजस्वी यादव ने आज पत्रकारों से बात करते हुए फिर से नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा है। दरअसल राजद के नेताओं के साथ पहले तो उन्होंने बैठक की नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तेजस्वी यादव काफी गरजे, काफी बरसे सरकार पर। क्या कुछ तेजस्वी यादव कह रहे हैं वो सुनिए जरा आप।
वो अज्ञानी हो जाते। विपक्ष सवाल करे तो उनको कोई ज्ञान नहीं रहता, यानी ज्ञान का भंडार और सबसे जो ज्ञानी व्यक्ति है वो केवल मुख्यमंत्री है। आश्चर्य लग रहा है कि वो पूछ रहे हैं कि बताएं कि किसने अपराध किया है, और यही भिक्षा समीक्षा जो करते रहे हैं, पैसे का लेन देन, अधिकारियों का तबादला, इसको लेकर के हम लोगों ने सवाल उठाए हैं कई एक प्लेटफॉर्म पर, आरसीपी टैक्स को लेकर के। आज उनके अधिकारी, कमिश्नर हो, डीजीपी हो, कोई फोन नहीं उठाता। और इसलिए हमको लगा कि भाई बीजेपी के लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं, किससे सवाल कर रहे हैं? सरकार में बीजेपी है लगातार 16 सालों से, पहली बार प्रदेश का दो उप मुख्यमंत्री मिला और दोनों एक ही पार्टी के हैं, बीजेपी के हैं, और सवाल किससे पूछ रहे हैं? कौन कार्रवाई करेगा? ये बीजेपी के लोग या नीतीश कुमार जी की पार्टी, इन्होंने नहीं ना चूज किया, सेलेक्ट किया, नॉमिनेट किया। यानी बीजेपी खुद अगर सवाल खड़ा कर रही है तो अपने आप पे खड़ा कर रही है और अपने ही सरकार पे कर रही है। यानी आप समझ सकते हैं कि बिहार में कितना अपराध बढ़ गया। दिन दहाड़े किस प्रकार से पटना जो राजधानी है वहां रुपेश सिंह को क्रिमिनलों ने, अपराधियों ने भून डाला।
उनकी बेटा 4 साल का है, वो कहते हैं कि हमको बिहार पुलिस पे भरोसा नहीं, सीबीआई जांच होनी चाहिए। आप समझ सकते हैं, 4 साल का लड़का जब कहता है बिहार पुलिस पे भरोसा नहीं है, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि बिहार पुलिस की स्थिति क्या है। कोई विश्वास नहीं कर रहा। आज हमने कुछ देर पहले एक चिट्ठी लिखी माननीय मुख्यमंत्री जी को और हमने ईमेल कर दिया है। हम चाहेंगे कि इस चिट्ठी को आप लोगों के सामने रखें। लेकिन कौन कौन सी घटनाएं हो रही हैं? मधुबनी में बच्ची का आंख निकाल लिया जाता है, जो गूंगी बहरी बच्ची थी, रेप किया जाता है। मुजफ्फरपुर में आप देखे होंगे कि घर में घुस करके रेप करके जला दिया गया। ऐसे ऐसे अपराध जो हम लोगों ने नहीं देखे। कल हम रुपेश सिंह जी के परिवार से मिलने हम खुद जा रहे हैं छपरा, और कहीं ना कहीं से 72 घंटे से भी ज्यादा हो गया, एक सुराग तक नहीं मिला, कोई गिरफ्तारी नहीं हो रही है। हमको लगा कि बिहार में एक चिट्ठी माननीय मुख्यमंत्री जी को लिखनी चाहिए। माननीय मुख्यमंत्री जी, विगत कुछ दिनों में लूट, चोरी, डकैती, रंगदारी, बलात्कार, अपहरण एवं हत्या की घटनाओं में बेतहाशा वृद्धि हुई है। केंद्र सरकार के आंकड़े भी बिहार की दयनीय कानून व्यवस्था को प्रमाणित करते हैं। चर्चित आपराधिक घटनाओं तो सुर्खियां बनती हैं, परंतु जिला मुख्यालय सहित पंचायत स्तर पर प्रतिदिन अनगिनत हत्या, बलात्कार जैसी घटनाओं का तो जिक्र तक भी नहीं होता है।
बिल्कुल, तो तेजस्वी यादव ने प्रेस वार्ता करते हुए कहा कि रुपेश सिंह हत्याकांड पर नीतीश कुमार को जब पत्रकारों ने घेरा तो पत्रकारों के जायज सवाल पर कल सीएम भड़क गए। मुख्यमंत्री का इकबाल खत्म हो गया है। मुख्यमंत्री अपराध पर लगाम लगाने की बजाय पत्रकारों पर ही भड़क रहे थे। तेजस्वी यादव ने आरोप लगाया कि नीतीश कुमार की सरकार अपराधियों को संरक्षण दे रही है। सीएम ये बताएं कि राज्य में अपराध कौन कर रहा है और क्यों हो रहा है। बिहार में कायम हो चुका है जंगल राज। उन्होंने कहा कि महाजंगल राज बिहार में कायम हो चुका है और महाजंगल राज का महाराजा कौन है यह किसी से छिपा नहीं है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा, अगर एक महीने में अपराध पर लगाम नहीं लगा तो महागठबंधन के विधायक दिल्ली जाएंगे और राष्ट्रपति से मिलकर राज्य सरकार की शिकायत करेंगे। राज्य की जमीनी हकीकत को राष्ट्रपति से अवगत कराएंगे।
आपको बता दें कि शुक्रवार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए CM nitish kumar पत्रकारों पर ही भड़क गए। इसका आज नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने जिक्र किया है और सरकार पर जमकर निशाना साधा है। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।